नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के 30 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किसी चलायमान आयरन उपकरण में निम्न में से कौन सी त्रुटियां होती है? किसी भी चलायमान आयरन उपकरण में कौन सी त्रुटियां होती है? ऑप्शन ए दे रखा है हिस्टेरेसिस त्रुटि, बी दे रखा है तापमान त्रुटि, सी दे रखा है फ्रीक्वेंसी त्रुटि, डी दे रखा है स्ट्रे चुंबकीय क्षेत्र त्रुटि, ई दे रखा है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट आंसर होगा फटाफट से कमेंट करके बताना है। तो फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये त्रुटियां किसी भी चलायमान आयरन उपकरण में होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है इलेक्ट्रिक टेस्टर में किस प्रकार का बल्ब प्रयुक्त होता है? इलेक्ट्रिक टेस्टर होता है विद्युत टेस्टर, उसमें किस प्रकार का बल्ब प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए दे रखा है ताप दीप्त, बी दे रखा है पारद, सी दे रखा है नियॉन, डी दे रखा है कार्बन। तो कौन सा लैंप होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नियॉन लैंप। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है आवेशों के मध्य आकर्षण या आकर्षण का बल किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए दे रखा आवेशों के गुणन पर, बी दे रखा आवेशों के मध्य की दूरी पर, सी दे रखा ए व बी दोनों पर, डी दे रखा आवेशित पदार्थ के प्रकार पर। तो आवेशों के मध्य आकर्षण या अपकर्षण का बल किस पर निर्भर करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों पर, अर्थात आवेशों के गुणनन व आवेशों के मध्य की दूरी दोनों पर निर्भर करता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है किसकी जांच के लिए कंटिन्यूटी टेस्टर का इस्तेमाल किया जाता है? तार की चालकता, तार के भीतर की संवाहक की निरंतरता, सी दे रखा है तार का प्रतिरोध, डी दे रखा है इंसुलेशन निरंतरता। तो किसी किसकी जांच के लिए कंटिन्यूटी टेस्टर का इस्तेमाल किया जाता है, उपयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तार के भीतर के संवाहक की निरंतरता के लिए कंटिन्यूटी टेस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रतिरोधकों को पीसीबी में सोल्डर करने के लिए सोल्डरिंग आयरन की वाट क्षमता क्या होनी चाहिए? सोल्डरिंग आयरन की वाट क्षमता कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन ए दे रखा है 25 वाट, बी दे रखा है 60 वाट, सी दे रखा है 150 वाट, डी दे रखा है 240 वाट। तो प्रतिरोधकों को पीसीबी में सोल्डर करने के लिए सोल्डरिंग आयरन की वाट क्षमता कितनी होनी चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 वाट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा छोटी वाइंडिंग की जांच के लिए उपयोग की जाने वाली सबसे आम विधि कौन सा परीक्षण करना है? ऑप्शन ए दे रखा फील्ड टेस्ट, बी दे रखा ड्रॉप टेस्ट, सी दे रखा नो लोड टेस्ट, डी दे रखा ब्रेक टेस्ट। तो छोटी वाइंडिंग की जांच के लिए उपयोग की जाने वाली सबसे आम आम विधि कौन सा परीक्षण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ड्रॉप टेस्ट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा किसी विद्युत सर्किट की सततता सामान्य तौर पर किसके द्वारा जांची जाती है? ओम मीटर द्वारा, मीटर द्वारा, वोल्ट मीटर द्वारा या मेगर द्वारा? तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ओम मीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा यदि एक चल लोह उपकरण को एक एमीटर के रूप में प्रयुक्त किया जाना है तो कॉइल में क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा पतली तार के टर्न्स की कम संख्या होती है, बी दे रखा मोटी तार के टर्न्स की कम संख्या होती है, सी दे रखा पतली तार के टर्न्स की अधिक संख्या होती है, डी दे रखा मोटी तार के टर्न्स की अधिक संख्या होती है। तो यदि एक चल लोह उपकरण को एक एमीटर के रूप में प्रयुक्त किया जाना है तो कॉइल में क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मोटी तार के टर्न्स की अधिक संख्या होती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक स्थायी चुंबक चल कॉइल उपकरण में विक्षेपण टॉर्क किसके सीधे समानुपातिक होता है? ऑप्शन ए दे रखा वायु अंतराल में फ्लक्स घनत्व, बी दे रखा तार के टर्न्स की संख्या, सी दे रखा कवाइलों से होकर गुजरने वाला करंट, डी दे रखा प्रभावी कवाइल क्षेत्र, ई दे रखा इन सब। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑप्शन ए बी सी व डी, तीन चारों ही। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है स्थायी चुंबक गतिशील कॉइल उपकरण का स्केल क्या है? स्थायी चुंबक गतिशील कॉइल का उपकरण का स्केल क्या है? यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म, निचले सिरों पर मोड़े गए या मध्य में सघन। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा यूनिफॉर्म। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गतिशील कॉइल स्थायी चुंबक उपकरणों को फ्लक्स मीटर के रूप में किस प्रकार प्रयुक्त किया जा सकता है? ऑप्शन ए दे रखा निम्न प्रतिरोध शंट का उपयोग करके, बी दे रखा है उच्च प्रतिरोध शंट का उपयोग करके, सी दे रखा उच्च सीरीज प्रतिरोध का उपयोग करके, डी दे रखा नियंत्रण स्प्रिंग को निकाल करके। तो एक गतिशील कॉइल स्थायी चुंबक उपकरणों को फ्लक्स मीटर के रूप में किस प्रकार प्रयुक्त किया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नियंत्रण स्प्रिंग, स्प्रिंग को निकाल करके। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किसे मापने के लिए मेगर प्रयुक्त किया जाता है? किसे मापने के लिए मेगर प्रयुक्त किया जाता है? निम्न प्रेरकत्व के लिए, निम्न प्रतिरोध के लिए, उच्च प्रेरकत्व के लिए, उच्च प्रतिरोध के लिए। तो मेगर किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च प्रतिरोध के लिए मेगर प्रयुक्त किया जाता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी चुंबकीय सर्किट में चुंबकीय विभव को खालिस्तान के संदर्भ में मापा जाता है। चुंबकीय विभव को किस किसमें मापा जाता है? एमएमएफ, ईएमएफ, कूलम्ब या गोस। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नेटोमोटिव फोर्स में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इनमें से कौन सा मापक उपकरण चुंबकीय फील्ड की शक्ति को मापता है? इनमें से कौन सा मापक उपकरण है जो चुंबकीय फील्ड की शक्ति को मापता है? गैल्वेनोमीटर, गोसमीटर, वाट मीटर या क्लैंप मीटर। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चुंबकीय फील्ड को मापता है गोस मीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किसके मापन के लिए टेकोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है? किसे मापने के लिए टेकोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है? फ्रीक्वेंसी को, शक्ति को, रेजिस्टेंस को या आरपीएम में चाल को। तो किसको मापने के लिए टेकोमीटर का उपयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आरपीएम में चाल को मापने के लिए। किसमें? आरपीएम में गति को मापने के लिए टेकोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा मीटर कॉइल से समानांतर रूप से जुड़े एक कम प्रतिरोध के तार को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दे रखा शंट, बी दे रखा मल्टीप्लायर, सी दे रखा जंपर, डी दे रखा सीरीज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मीटर कॉइल से समानांतर रूप से जुड़े एक कम प्रतिरोध के तार को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शंट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा पोटेंशियोमीटर के संबंध में रियोस्टेट का विभेदित कैसे किया जाता है? पोटेंशियोमीटर के संबंध में रियोस्टेट का विभेदित कैसे किया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा रियोस्टेट में घुमाव की संख्या अधिक होती है, बी दे रखा रियोस्टेट में अधिक संख्या की टैपिंग होती है, सी दे रखा रियोस्टेट की वा, वाट क्षमता रेटिंग ज़्यादा होती है, डी दे रखा रियोस्टेट में घुमाव की संख्या कम होती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों पोटेंशियोमीटर के संबंध में रियोस्टेट को कैसे विभाजित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रियोस्टेट की वाट क्षमता रेटिंग ज़्यादा होती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, एमीटर सर्किट से किस प्रकार जुड़ा होता है? एमीटर होता है वह सर्किट से किस प्रकार जुड़ा होता है? सीरीज में, समानांतर में, रिवर्स में या ओपन पथ में? तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीरीज में, श्रेणी में जुड़ा होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ऊर्जा मीटर में प्रयुक्त इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के कोर किससे बने होते हैं? ऊर्जा मीटर में प्रयुक्त एक इलेक्ट्रोनो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के कोर किसके बने होते हैं? कार्बन के, रजत के, सिलिकॉन स्टील से या फास्फोर ब्रोंज से? तो किससे बने होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन स्टील से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा फोटोकॉपी मशीन खालिस्तान के सिद्धांत पर काम करती है। फोटोकॉपी की मशीन होती है वह किस सिद्धांत पर काम करती है? इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव पर, चुंबकीय प्रभाव पर, करंट का तापन प्रभाव पर या पेल्टियर प्रभाव पर? तो फोटोकॉपी की मशीन होती है वह किस सिद्धांत पर काम करती है? फटाफट से राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव पर काम करती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एमीटर में हमेशा क्या होना चाहिए? एमीटर में क्या होना चाहिए? उच्च प्रतिरोध, कम प्रतिरोध, कम वोल्टेज या उच्च वोल्टेज? तो एमीटर में हमेशा क्या होना चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कम प्रतिरोध होना चाहिए, निम्न प्रतिरोध होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा विद्युत धारा मापने के लिए प्रयुक्त मीटर कहलाता है। विद्युत धारा को मापने वाला मीटर क्या कहलाता है? वोल्टेज मीटर, एओमीटर, एमीटर या ओम मीटर? तो विद्युत धारा को मापने वाले मीटर को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एमीटर कहा जाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा थर्मोकपल किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? पेल्टियर प्रभाव, सीबेक प्रभाव, इलेक्ट्रोलाइटिक प्रभाव या लेंज नियम? तो थर्मोकपल होता है वह किसके सिद्धांत पर काम करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सीबेक प्रभाव पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि एक मल्टीमीटर की बैटरी कमजोर हो जाती है तो यह देगी निम्न पाठ्यांक, उच्च पाठ्यांक, कोई पाठ्यांक नहीं या बिल्कुल सही पाठ्यांक। तो एक मल्टीमीटर की बैटरी अगर कमजोर हो जाती है तो वह क्या दर्शाएगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वह निम्न पाठ्यांक दर्शाएगी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, खालिस्तान प्रकार का मल्टीमीटर अधिक संवेदनशील और स्पष्ट है। इनमें से कौन कौन सा मल्टीमीटर अधिक संवेदनशील और स्पष्ट है? डिजिटल, इंडिकेटर, एनालॉग या फ्लूक? तो राइट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डिजिटल प्रकार का मल्टीमीटर अधिक संवेदनशील और स्पष्ट है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा मेगर किसका संयोजन है? मेगर होता है वह किसका संयोजन है? मोटर का, जनरेटर का, जनरेटर और मोटर का, सॉरी जनरेटर और ओम मीटर का, डी दे रखा एसी मोटर और डीसी मोटर का। तो मेगर है किसका संयोजन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जनरेटर और ओम मीटर का। मेगर किसका संयोजन है? जनरेटर और ओम मीटर का। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा एमीटर और वोल्टमीटर खालिस्तान की श्रेणी में आते हैं। किसकी श्रेणी में आते हैं? रिकॉर्डिंग प्रकार, इंडिकेटिंग प्रकार, इंटीग्रेटिंग प्रकार या स्टैंडर्ड प्रकार। तो एमीटर और वोल्टमीटर किसकी श्रेणी में आते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडिकेटिंग प्रकार में आते हैं। किसमें आते हैं? इंटीग्रेटिंग प्रकार की श्रेणी में आते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.